तो हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम है उदितना रायन विश्वकरमा और स्वागत है आफ सब लो का मेरे यूटूब चैनल उदित फरमेशी पे तो फ्रेंड्स जी आज की वीडियो है आज की वीडियो में हम बात करेंगे या फिर यूपी एस डबल ई बोले या फिर यूपी ट्यूव बोले या नि डाक्टर एपीज अब्दुल क्राम टेकनिकल इनवर्सिटी के लिए जैसे की बीटेग भी फार्मा के लिए तो इस इक्जाम के डीटल के बारे में हम बात करेंगे कि क्या कुछ रहता है प्रोसेस क बात करेंगे कि कौन लोग इसको एपलाई कर सकता है खास तोर से यहां पर हम बात करेंगे बी फार्मा के लिए यानि बी फार्मा का जो यूपी में जो सीट है जैसे की कुछ गवर्मेंट कॉलेज हैं बहुत से प्रेवेट कॉलेज हैं तो अगर आप एडमिसन लेना चाहत प्रेवर्मा के लिए बात करेंगे और बी फार्मा के तरह ही इसमें बायोटेक आप जो है बायो टेकनलोजी और और B-tech है, same ही है, तो B-Pharma का हम इस प्रेसल से बात करेंगे, लिए अगर आप B-tech या फिर बायो टेकनोलोजी भी करना चाहते हैं, तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं, तो अप अप्र अप्लाई कैसे कोन कर सकते हैं, तो आप पता चल गया, इसके बाद बात करता है, question कैस कैसा रहता है, देखिए, जो intermediate में, जैसे कि अगर आप math लिया है, या फिर बायो लिया है, दो ग्रूप होता है, तो science stream वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, इसके तो है, अगर आप arts या फिर commerce हो, तो आप अप्लाई नहीं कर सकते हो, तो science stream से आप अगर math है या फिर biology है, कोई कर सकता है, यहां रहता है question जो रहता है, question paper इसमें रहता है 1.500 total, 150 question, 150 question में 50 question आपके 50 physics, 50 chemistry और 50 biology, या फिर आपका mathematics है, तो 50 mathematics, ये B pharma के लिए है, B tick के लिए भी सेम है, लेकिन B tick को क्यों math वाले लोग कर सकते हैं, ना कि biology वाले, तो इसमें जो है कि B pharma math या फिर biology कोई भी आप कर सकते हो, तो आपको math का, अगर मैं है, तो math का, आपको इंटरेंस इंग्या देना पड़े हो, आपका bio है, तो आपके इंटरेंस सिग्या में जो question रहेगा, वो bio करेगा, फिर इस chemistry दोनों में सेम रहेगी, इसके बाद एक question ये रहता है, चार नमर का, इसमें किसी प्र प्राजा लगा सकते हैं कि किस तरह का question आता है, इसके बाद friends, इसकी तयारी के हम बात करें कि आप कैसे तयारी कर सकते हैं, इसका syllabus क्या रहता है, देखिए, syllabus कुछ अलग नहीं रहता है, जो इसका syllabus है, वो टोटल आपकी intermediate base ही रहता है, अगर आप इसका अलग से इंटरेंस exam की book लेना चाहते हैं, तो मैं description में link की दे दूँगा, वहाँ से आप purchase कर सकते हैं, लेकिन आप गता है कि आप NCRT की और बुक पढ़े हैं, जैसे कि यूपी पॉल्टिक्निक हो गया, फिर आपका EKT हो गया, तो लगभग से नहीं ही रहता है, हाँ, यहाँ पे EKT में 45% रहता है, अगर SAC category है, तो 40 या फिर general या फिर OBC के लिए 45 marks के साथ, जो है percentage के साथ, तो आप B भार्मा या फिर B टेक कर सकते हैं, जो कि UP में जो government college है, फिर कुछ private college है, इसे, आप इसका त्यारी करना चाहते हैं, तो अभी से त्यारी चालू कर दें, इसका form आने के हम बा इसका exam होता है, अप्रैल माई तक definitely इसका exam हो जाता है, और जून जुलाई में तो admission आपका होता है, जानते ही हो, तो अभी बहुत time आपके पास, अगर आप देखें, तो है, अगर आप intermediate की त्यारी कर रहे हैं, तो intermediate के साथ साथ, अगर आप इसका भी त्यारी करते हैं, तो इसमें totally, जो है कि multiple choice question आते हैं, आपको पता ही होगा, आप देखना चाहते हैं, question paper तो देख सकते हैं, हम कुछ दिन बाद upload करेंगे, चैनल को subscribe करेंगे, तो आपको notification मिल जाएगा, हम upload करेंगे, तो, इसके साथ ही, अगर आप book लेना चाहते हो, तो book से भी study कर सकते हो, और सा पढ़ेंगे, तो और भी best है, तो यही friends रहा, अगर आप admission लेना चाहते होंगे, फिर बी टेक मिल लेना चाहते होंगे, तो आप इस form को apply कर सकते हैं, तो friends, अगर वीडियो अच्छी लेगे, तो वीडियो को एक like कर देंगे, और चैनल को subscribe कर लिए, फिर मिलते हैं next वीडिय होगा तो आप comment कर सकते हैं